हेलो दोस्तों, हाल ही में रोल्स रॉयस ने एक अरबपति के लिए एक कस्टमाइज कार बनाई है। तो चलिए जानते हैं वो अरबपति कौन है और उस कार की कीमत क्या है। दोस्तों, एक रोल्स रॉयस का मालिक होना कई लोगों के लिए एक बहुत बड़ा सपना होता है, तो वही कई लोगों के पास यह आलीशान कार है। साथ ही कई लोग इस लग्जरी कार में अपने टेस्ट के हिसाब से खास बदलाव भी कराते हैं, जो इस लग्जरी कार को बाकियों से हटकर बनाती है। कार बज के अनुसार लेटेस्ट बेस्पोक रोल्स रॉयस का क्रिएशन कोआ फैंटम एक्सटेंडेड है, जिसे जैक बॉयड स्मिथ जूनियर के लिए बनाया गया है। जैक बॉयड स्मिथ जूनियर एक अरबपति हैं जिन्हें कारों का काफ़ी शौक है। वह रोल्स रॉयस के सबसे मूल्यवान ग्राहकों में से एक हैं। जैक बॉयड स्मिथ के लिए कस्टमाइज की गई कार में कोआ लकड़ी का प्रयोग किया गया है। कोआ लकड़ी से नया डिजाइन दिया गया है। स्मिथ और उनकी पत्नी का कहना है कि यह खास लकड़ी हमारे परिवार का हिस्सा रही है। कार के कस्टमाइजेशन में इसका इस्तेमाल काफ़ी खूबसूरत है। इस कार की कीमत 3 करोड़ 89 लाख है। स्मिथ अपनी इस खास कार के लिए काफ़ी उत्साहित थे। इसके लिए उन्होंने बेस्पोक रोल्स रॉयस फैंटम को आगे बढ़ाया और एक प्रक्रिया शुरू की जिसे पूरा करने में 3 साल लगे। इस कार में dashboard, steering wheel, picnic table पर कोआ लकड़ी का प्रयोग किया गया है, जिसको ज़रूरत के हिसाब से खोल और बंद कर सकते हैं। कार के बाहरी रंग स्मिथ की 1934 के पैकर्ड ट्विन कूप के रंग से मेल खाता था, जिसके परिपूर्ण मैच सुनिश्चित करने के बाद कार का रंग बदला गया। कार के अंदर शैंपेन फ्रिज भी मौजूद है। कोआ लकड़ी इसलिए भी खास है क्योंकि यह लकड़ी दुर्लभ है। यह केवल हवाई द्वीप पर पाई जाती है। यह ज़्यादातर राज्य या राष्ट्रीय उद्यानों में मौजूद है। रिपोर्ट्स के अनुसार रोल्स रॉयस ने एक निजी संग्रह यह कोआ लकड़ी काटकर कार में लगाई है। इस विशेष मॉडल के लिए उन्हें कोआ पेड़ से पूरे लॉग की जरूरत पड़ती थी।